पूरी दुनिया में मौझूद है अपनी बेधी खास अदाओं से लोगों को मधभोश करने वाली सनी ने फिल्मों की दुनिया में अपना एक एहम मुकाम बनाया है लेकिन बहुत ही कम लोग ये बात जानते हैं कि सबके दिलों पर राज करने वाली सनी खुद एक भारती क्रिकेट टीम के क्रिकेटर की फैन है दरसल सनी लियोनी ने भारत को काफी पसंद किया है ऐसे में क्रिकेट से उनकी दिल्चसपी होना लाजमी उन्होंने करीब दो साल पहले अपने पसंदीदा क्रिकेटर का नाम बताया था साल 2019 में एक प्रेटर्स कॉन्फरेंस के दुरान जब बॉलिवुड एक्टर सनी लियोनी से एक पतरकार ने पूछा कि उनके सबसे पसंदीदा क्रिकेटर कॉन है तो सनी ने बिना वक्त लगाए कैप्टन कूल अमेस धोनी का नाम बड़े ही प्यार सी लोगों के सामने लिया था सनी लियोनी ने कहा था कि मेरे फेवरेट धोनी है इसके पीछे उन्होंने वज़े बताते हुए का कि मुझे लगता है कि उनके पास सबसे क्यूट चाइल है मैं देखती हूँ कि वो अपनी बच्ची के साथ तस्वीरे पोस्ट करते है और ये काफी क्यूट लगता है वो मेरे फेवरेट क्रिकेटर है क्योंकि वो फैमिली मैं है सबसे खास बात ये रही कि सनी लियोनी ने MS दोनी को पसंद करने की वज़े के पीछे उनकी बैतरीन बलेबाजी है सूजबूजबरी कप्तानी नहीं बताई सनी को उनका परिवार से जुड़ाव काफी पसंद आया आपको बता दें कि MS दोनी ने पिछले साल 15 अगस्त को पुरी दुनिया के सामने अपने रिटार्मेंट का एलां किया था इंटर्नेशनल क्रिकेट को अलविदा कहने वाले धोनी अब सिर्फ आई पियल में खेट के लावा वो अपना जातर समय परिवार के साथ ही रहते हैं धोनी की गिंती भारत के सबसे सफल कप्तान होने होती है धोनी की कप्तानी में टीम इंडिया ने दो वर्ल्ड काप और एक चैंपियन्स ट्रोफी का खिताब जीता है ऐसे में ये देखना होगा कि आने वाले समय में आई पियल में एक बार फिर जब धोनी जलवा दिखाएंगे तो क्या इस बार वो CSK की टीम को किताब जुता पाने में कामयाब होते हैं ने A&P Newsroom की रेपोर्ट